3rd test match India और ऑस्ट्रेलिया जो है फाइनली ऑस्ट्रेलिया की परफॉर्मेंस निकलवा गया। अब भारत ने ज़्यादा बुरा खेला कि ऑस्ट्रेलिया ने ज़्यादा अच्छा खेला, स्कोर लाइन या एंड ऑफ द डे जब 47 रन्स की लीड है ऑस्ट्रेलिया के पास, वहां से तो ऐसा ही लग रहा है कि भारत ने कुछ ज़्यादा बुरा खेल डाला। बट क्या भारत जो है गेम से आउट हो चुका है? वेल, नहीं। स्टार्टिंग हुई KL Rahul को ड्रॉप कर कर, जो कि मुझे लगता है एक फेयर डिसीजन था, बट ये कहीं ना कहीं KL Rahul के लिए ही अच्छा डिसीजन हुआ, क्योंकि सारी टीम इंडिया जो है 100 रन के आसपास जो है बिखर गई और कोई भी ज़्यादा समय नहीं बिता पाया। कोहली और rohit sharma क्रीज पर डटे रहे और उन्होंने कहीं ना कहीं एक होप तो जगाई कि वो अच्छा दिख रहे हैं, बट वो स्टिल उस स्टार्ट को कैपिटलाइज नहीं कर पाए। सिमिलर Shubman gill के पास जो है अपॉर्चुनिटी थी और कहीं ना कहीं सभी की आईज उनके ऊपर थी, वो भी नहीं चले। ऑल इन ऑल इंडिया का टॉप ऑर्डर, मिडल ऑर्डर और पूरा बैटिंग लाइनअप जो है चल नहीं पाया। अब यहाँ पर एक डिबेट हो सकती है, क्योंकि टॉस से पहले एक्सपर्ट्स ने जब पिच जो है एक्सपर्ट्स ने बताया था कि पिच तो अच्छी है, बट इंडिया की बैटिंग किस तरह बिखर गई, इसके दो मतलब हैं। या तो पहले सेशन में पिच जो है इतनी डेंजरस हो रही है because covers वगैरह होते हैं इसलिए, या इंडिया की बैटिंग जो है एक्स्ट्रा जो है रिलैक्स हो गई थी। वेयर एज ऑस्ट्रेलिया, उनके ख्वाजा और उनके लबू भैया जो है वो अच्छा खासा टाइम स्पेंड कर कर गए और उनकी बदौलत 47 रन्स की लीड जो है अभी ऑस्ट्रेलिया के पास है। हालांकि मुझे लगता है कल आकर जो है पहले सेशन में वही भंड जो है मारने वाला है ऑस्ट्रेलिया, और कहीं ना कहीं एक वही अपॉर्चुनिटी रहेगी इंडिया के पास कम बैक करने की कि अगर 60-70 रन की लीड में ऑस्ट्रेलिया को निकाल दिया जाए और फिर जो है 200-250 रन बनाया जाए तो ऑस्ट्रेलिया के लिए शायद ये टफ डेफिनेटली होगा। क्वेश्चन यही है कि क्या इंडिया ने बैटिंग बुरी की या ऑस्ट्रेलिया ने बॉलिंग अच्छी की? आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा इसका जवाब, क्योंकि मुझे लगता है इंडिया ने थोड़ी सी जो है बैटिंग थोड़ी सी बुरी की, स्ट्रेट बैट से खेलने की बजाय आड़े टेढ़े शॉट्स खेले और कहीं ना कहीं ओवर एग्रेसिव होने की कोशिश की, बट ऑस्ट्रेलिया के ख्वाजा और लबुशान ने ये गलती नहीं की। हालांकि स्मिथ की विकेट जो है एंड ऑफ द डे लेकर निकले हैं हम, और वो एक पॉजिटिव हम मानेंगे। अश्विन जो है अपने रंग से थोड़े से अलग दिखे तो अश्विन पर नजर रहेगी कल वाले दिन पर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इंडिया ने डीआरएस बहुत वेस्ट किए, अपने तीनों डीआरएस वेस्ट कर दिए, ये एक नेगेटिव चीज़ है। कुछ डिसीजन ऐसे थे जो नेकेड आई से दिख रहे थे, but India was so desperate to take wicket कि वो इस चीज़ को इग्नोर कर कर उन्होंने वो डीआरएस जो है वेस्ट किया। ये सिमिलर जो है हमने देखा था ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, जब वो भी यही हरकतें कर रही थी पहले दो टेस्ट मैचों में। तो इंडिया अल्टीमेटली क्या कल को प्रेशर ले पाएगा या नहीं, और अगर इंडिया ने वो प्रेशर लेकर अपनी वही फॉर्म वापस दिखाई जिसके लिए इंडिया मशहूर है, तो ये दो दिनों में टेस्ट मैच खत्म होने जा रहा है।
इसके अलावा जडेजा की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है और उस परफॉर्मेंस में हमें उनका नो बॉल वाला इशू जो है इग्नोर नहीं करना चाहिए, बहुत बड़ा इशू है। आज भी लबुशने की विकेट, लबू भैया हमारे जो है विकेट पर आउट हो गए थे, बट निकला क्या, जडेजा जी ने नो बॉल फेंक दी और ये प्रॉब्लम जो है इग्नोर नहीं करनी चाहिए और टीम मैनेजमेंट को ध्यान देना चाहिए। तो इंडिया जो है 47 रन से ऑलरेडी पीछे हो चुका है, ऑस्ट्रेलिया लीड कर रहा है और इंडियन बैटर्स को और ज़्यादा बढ़िया खेलना होगा, विच आई एक्सपेक्ट कि वो करेंगे। और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ने जब बैटिंग की, सेंसिबल बैटिंग से यहाँ पर रन बनेंगे, ये दिखा भी दिया। आपको क्या लगता है ज़रूर बताइएगा। और जाते जाते ये भी बता दूं, मैं ट्विटर पर एक्टिव हूं, आप लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं, at the rate Ishaan Meet है, आइए ज्वाइन कीजिए, बातें वगैरह करते हैं। और जाते जाते ऑफ द टॉपिक एक बात, यार आकाश चोपड़ा से रिक्वेस्ट करो ना अपना कमेंट सेक्शन ओपन करने की, वहां पर जो ट्वीट्स के अंडर वो अपना कमेंट सेक्शन ही बंद कर देते हैं, मज़ा नहीं आता। मीनवाइल आप बताइए आपको आज का दिन, आज का मैच कैसा लगा? मुझे लगता है इंडिया थोड़ी सी पीछे तो है बट अभी आउट नहीं है, क्योंकि हमें पता है ऑस्ट्रेलिया किस किस्म की चीज़ें आकर करने की कैपेबिलिटी रखते हैं और ऑस्ट्रेलिया से इस टूर में जो हमने देखा है कोई होप्स नहीं है। ये बेस्ट टू बेस्ट वो परफॉर्म कर सकते थे, उन्होंने आज कर दिया। इसके बाद इंडिया अगर कम बैक नहीं करेगा तो मैं सरप्राइज हूँगा। आप मुझे बताइए। इसके अलावा नया चैनल है, मैं Cricket फ़ैन हूँ, हम इस तरह Cricket की टॉक्स यहाँ पर करते हैं। Subscribe ज़रूर कर लो अगर आप वीडियो देखते हैं और लाइक भी ज़रूर कर देना, शेयर करो। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। कोशिश मैं करूँगा हर दिन जो है आपसे बात करने की, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का इस टेस्ट मैच के दौरान आपका रिस्पॉन्स कैसा आएगा वो डिसाइड करेगा कि हम कितना रेगुलर हो सकते हैं। तो प्यार ज़रूर दीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा, Subscribe ज़रूर कीजिएगा।